आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Three naturally occurring elements X, Y and Z are good conductors of electricity. ठीक है, तीन एलिमेंट्स है X, Y और Z, ये electricity के बहुत अच्छे कंडक्टर्स है और वेरी प्रेशियस, प्रेशियस मेटल्स है, है ना। Z is more reactive than X. इसमें से जो Z एलिमेंट है हमारा वो ज़्यादा रिएक्टिव है X और Y दोनों से। और अगर एयर को, एयर से अगर हम उसे एक्सपोज करके रखते हैं बहुत टाइम तक, तो जो हमारा Z है वो black हो जाता है। ठीक है, उस पर एक तरह से black कोटिंग हो जाती है। और Z एक अलॉय फॉर्म कर रहा है Y के साथ, और उसे हम किस में यूज करते हैं, jewellery में यूज करते हैं। और X को हम लोग एज अ कैटलिस्ट भी यूज करते हैं। ठीक है, तो हमें आइडेंटिफाई करना है X, Y और Z को। तो सबसे पहली बात हमें ये दिया हुआ है कि ये जो मेटल्स है ये गुड कंडक्टर्स ऑफ electricity है और वेरी प्रीशियस, मतलब बहुत प्रेशियस है। तो प्रेशियस मेटल्स हमारे पास कौन से होते हैं, गोल्ड, सिल्वर एंड प्लैटिनम। ये जो तीन हमारे पास एलिमेंट्स होते हैं इन्हें हम प्रेशियस भी बोलते हैं और ये गुड कंडक्टर्स ऑफ electricity भी है। तो X, Y और Z जो है वो इन तीनों में से ही होगा, ये तो अब क्लियर हो गया। अब Z के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है कि Z ज्यादा रिएक्टिव है X और Y से, तो इन तीनों में से ज्यादा रिएक्टिव होता है हमारा सिल्वर। ठीक है, सिल्वर ज्यादा रिएक्टिव है गोल्ड और प्लैटिनम दोनों से। ठीक है, तो इसीलिए सिल्वर क्या हो गया हमारा, सिल्वर हो गया Z। ठीक है, क्योंकि सिल्वर ज्यादा रिएक्टिव है गोल्ड और प्लैटिनम से। और सिल्वर एयर पे एक्सपोज, एयर, एयर से ज्यादा एक्सपोज होने पे क्या होता है, black कलर का हो जाता है, हमने देखा है ना, इसीलिए हम लोग सिल्वर jewellery वगैरह जो भी होती है उसे हम स्टोर करके रखते हैं अच्छे से, ऐसे खुले में नहीं छोड़ते क्योंकि वो black कलर की हो जाती है, वो टार्निश हो जाती है एक तरह से। अब Z forms an alloy with Y and is used in jewellery. तो jewellery में हम लोग क्या यूज करते हैं, सिल्वर और गोल्ड को यूज करते हैं, है ना। तो जो अलॉय विथ Y है तो यानी कि गोल्ड हमारा Y हो गया, है ना, तभी तो इससे हम jewellery में यूज कर रहे हैं। सो गोल्ड और सिल्वर को हम लोग मिक्स करके क्या jewellery में यूज करते हैं ना, gold jewellery, silver jewellery. And X, अब बचा कौन सा, प्लैटिनम। तो प्लैटिनम हो गया X and is used as catalyst. हाँ, प्लैटिनम X है और इसे हम कैटलिस्ट के रूप में यूज करते हैं। कब, जब हमारे रिएक्टेंट्स गैशियस फेज में होते हैं तब हम प्लैटिनम को एज अ कैटलिस्ट यूज करते हैं। When reactants are in गैशियस फेज। तो जब रिएक्टेंट्स गैशियस फेज में होते हैं तो हम लोग जनरली प्लैटिनम को यूज करते हैं एज अ कैटलिस्ट। तो identify X Y and Z हो गया। X X है प्लैटिनम, क्यों? क्योंकि इसे हम कैटलिस्ट के रूप में यूज करते हैं। Z हो गया सिल्वर, क्योंकि ये ज़्यादा रिएक्टिव होता है गोल्ड और प्लैटिनम से, और ये टार्निश हो जाता है एयर से अगर ज़्यादा देर के लिए इसे एक्सपोज कर दिया जाए तो। और गोल्ड के साथ ये अलॉय फॉर्म करता है तो गोल्ड हमारा वाई हो गया, jewellery में यूज होता है ये।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।